और एक बर फिर असद उद्दिन ओवेसी ने विपक्षियों को निशाने पर लिया है ओवेसी ने ना सिर्फ बाजपा को निशाने पर लिया बलकि अखिलेश यादव को लेकर भी बड़ा बयान दे दिया वेसी ने दावा किया एक अकेलेश बाजपा को नहीं हरा सकते। आप बताएए चोकीदार मालिक का नमक खाता है ना मगर मोडी जी ने का आप मैं चोकीदार नहीं हूँ मैं बादशा सलामत हूँ हम मोडी जी से कहना चाहेंगे कि हमारे पुर्वजों ने हम उने सब ने मिलकर देश का नमक खाया हम मोडी का नमक नहीं खाएंगे जहर खाना पसंद करेंगे अब अचानर उनको ख्याल आया किसान किसानों की फसल को खा रहा है जब किसान जाकर बाबा से मिले तो बाबा ने कहा तुम क्यों शिकायत कर रहे हो हमने तुम को दो रोजगार दे दिये किसान ने कहा मुख्यमंत्री जी आपने कहा दिये तो बाबा ने कहा ज्यादा बोलोगे तो ठोट देगे किसान ने बुचा कि ठीक ने ठोट दी दिये मगर ये सान्ड का क्या है हम को दो रोजगार कहा दिये तो मुख्यमंत्री ने कहा दिन में तुम अपनी खेत में काम करो रात में जाक कर अपनी फसल की माज़त करो यह हमने तुम को रोजगार दे दिया और अब खबर विजनौर से विजनौर में एक का मेरिज हॉल अखाडे में तब भी लो गया मामूली सी कास उनी को लेकर दो पक्षों के बीच कुर्सियां चली लाटी डिंडे चले बताया यह जाराए कि बारातियों की लड़की पक्ष ने पिटाए करती इस पिटाए में छे लोग जखमी हो गए हैं जिनमें से एक की हालत नाजुक है यह देखिया यह मेरीज हाल की तस्वीर है मेरीज हाल को विडिया आप देख रहे हैं यहाँ पर विवा होना था यहाँ पर सेलिब्रेशन होना था लेकिन लड़की और बाराति पक्ष आपस में भिर गए लाटिया डिंडे चले लाट भूर से चले एक दूसरे को गालिया दी गई और इस तरीके से शादी में जश्न के बजाए बवाल हो गया तस्वीरें और वीडियो आपके उस्पीन पर जो है इस वक्त वो एक मेरीज हाल का है वह जगे जहां पर विवास संपन्न होता है वहां पर युद्ध जैसे स्थितिया बन गई दो पक्षों को पुछते हैं कि अजय कर दो कि अजय कि अजय कर से आप एक बार देखिए कुर्चिया जो वहां पर थी जिन पर बारातियों को बैटना था जिन पर मेहमानों को अराम करना था बैटकर वो हतियार में तब्दील हो गई है इस आधि आधि आधि